तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू करते हैं आज इस चटपटे करेले की recipe को। इस recipe को शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगी फ्रेंड्स कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्रिप्शन एकदम फ्री है और इस वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, उसे क्लिक करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर लिया है ढाई सौ ग्राम करेला, उसे मैंने कट कर लिया है और आधे घंटे के लिए नमक के साथ में भिगो कर रख दिया था। मैंने नमक को करेले पे कोट कर दिया था, मिक्स कर दिया था और इसे रख दिया था और अब हमने इसे धुल लिया है आधे घंटे के बाद। तो करेले हमारे रेडी है। साथ में मैंने लिया है दो प्याज, दो बड़े साइज़ के प्याज ऐसे कट कर लिए हैं। इसके साथ में थोड़ा सा मसाला चाहिए होगा हमें, चलिए देख लेते हैं। मैंने लिया है सोंफ पाउडर डेढ़ छोटी चम्मच, अमचूर पाउडर एक छोटी चम्मच, धनिया पाउडर एक छोटी चम्मच, जीरा आधी छोटी चम्मच, राई आधी छोटी चम्मच, हल्दी पाउडर आधी छोटी चम्मच, नमक स्वाद के अनुसार रखिए, लाल मिर्च आधी छोटी चम्मच और मस्टर्ड ऑयल। आप मस्टर्ड ऑयल का ही यूज़ करें इसमें करेला बनाने के लिए, तो करेला ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो हम सबसे पहले एक पैन में मस्टर्ड ऑयल डालेंगे, गैस की फ्लेम को हम ऑन कर देंगे। ऑयल गर्म हो जाने के बाद इसमें हम डालेंगे राई और क्यूमिन सीड्स। राई चटक चुकी है फ्रेंड्स, तो अब हम इसमें क्यूमिन सीड्स डाल देते हैं, यानी कि ज़ीरा डाल देते हैं। ज़ीरा पकने के बाद हम इसमें डालेंगे प्याज। तो अब हम इसमें प्याज डाल देते हैं। प्याज डाल देने के बाद हम इसे अच्छी तरह से भून लेंगे। पचास परसेंट भूनना है इसे, हमें बिल्कुल पकाना नहीं है। और ये भून जाने के बाद इसमें हम डालेंगे हल्दी पाउडर। तो अब हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देते हैं फ्रेंड्स। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसके बाद में हम इसमें डाल देंगे हमारे करेले। तो अब हम इसमें करेला डाल देते हैं। करेले को भी अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और इसके बाद में हम इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट और लाल मिर्च पाउडर। तो यहाँ पर हमने सॉल्ट डाल दिया और इसके बाद में हम लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छी तरह से चला देंगे। गैस की फ्लेम को हम बिल्कुल लो कर देंगे और इसके ढक्कन को हम बंद कर देंगे। पंद्रह मिनट के लिए इसे हम पकने के लिए छोड़ देंगे और बीच बीच में हम इसे खोल खोल कर चलाते भी रहेंगे। तो यहाँ पर पंद्रह मिनट के लिए मैंने इसे ढककर पकाया है फ्रेंड्स। बीच बीच में मैंने इसे खोल खोल कर भी पकाया है, क्योंकि करेला हमारा बिल्कुल ड्राई होता है तो ये जलने का डर रहता है, इसलिए आप इसको बीच बीच में चलाते रहिएगा। तो अब हम इसमें डाल देंगे धनिया पाउडर, अमचूर पाउडर और सोंफ पाउडर। इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे हम, बिल्कुल अच्छी तरह से चलाते हुए। और अब हम गैस की फ्लेम को कर देंगे तेज़ और थोड़ा सा हम हमारी सब्जी को भून लेंगे। तो हमने गैस को तेज़ कर दिया है और सब्जी को हम थोड़ा सा भून कर तैयार कर लेंगे। फ्रेंड्स, करेला बनाने के टाइम आप बस एक चीज़ का ध्यान रखिएगा कि जब हम इसे ढककर पकाएंगे तो बीच-बीच में हमें इसे खोलकर दो तीन बार चला देना है, ताकि करेला हमारा जले ना, क्योंकि बिल्कुल ड्राई होता है, इसमें बिल्कुल पानी नहीं पड़ता, तो इससे जलने का डर ज़्यादा रहता है। तो फ्रेंड्स, ये लीजिए, हमने करेले को अच्छी तरह से भून लिया है, बिल्कुल पककर तैयार हो चुका है। बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुआ है। चलिए इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं।
ये लीजिए फ्रेंड्स, करेले को हमने प्लेट प्लेट में निकाल लिया है। आप इसे पराठे या पूरी किसी के साथ भी सर्व कीजिए, दाल चावल के साथ भी सर्व कीजिए। ये बहुत ही टेस्टी बना है और बहुत ही अच्छा लगता है खाना। तो आप इस करेले की रेसिपी को घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो अपने फीडबैक हमसे ज़रूर शेयर कीजिए।